हेलो गाइस वेलकम बैक आप में से बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन रहता है कि हमें घरों पे कौन सी MCB का यूज़ करना चाहिए। uh, जिसके वजह से जो हमारा वायरिंग जो कनेक्शन रन कर रहा है वो सेफ़ रहे हाई वोल्टेज के वक्त भी ज़्यादा डैमेज ना हो या फिर कभी 440 की कंडीशन भी आ गई तो आपको ज़्यादा नुकसान ना झेलना पड़े। तो आइए मैं आपको आज इस वीडियो में डिफरेंट शॉर्ट ऑफ़ MCBs के बारे में बताऊँगा, साथ ही आपके घर के लिए कौन सा प्रॉपर है, कौन सा सही होगा, उसके बारे में भी बताऊँगा। वीडियो के एंड तक बने रहिएगा तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये कुछ MCBs हैं जो Anchor की तरफ़ से हैं। इनकी डिटेल्स आप इसके बॉक्स के थ्रू ही जान सकते हैं। जैसे कि जब आप इसे पीछे पलट के देखिएगा तो देखिए ये जो है 32 एम्पियर का है और इसमें इसकी प्राइसिंग वगैरह भी दी गई है। यूजेस वगैरह भी दी हुई है मंथ एंड मैन्युफैक्चरर्स और बाकी सारे डिटेल्स भी दिए गए हैं। ये हो गया जो आपका ये है 32 एम्पियर का और दूसरा ये जो है, ये आपका है 25 एम्पियर। यहाँ पे देख सकते हैं आपको, जब भी आपको पावर चेक करना हो MCB का तो आप उसके पीछे तरफ़ पलट के यहाँ पे प्रिंट वाले हिस्से पे देखिएगा और आपको समझ में आ जाएगा कि कौन से पावर का है। वहीं अगर हम इसके बॉक्स में देखें तो देखिए इसकी कुछ क्वालिटीज़ लिखी गई हैं, जैसे कि ये है ब्रेकिंग कैपेसिटी जो है इसकी 6000 ampere, then low watt loss, IP20 protection, then high speed mechanism and energy efficient MCB. तो गाइज़ ये क्वालिटीज़ हैं जो Anchor की MCB में आती हैं, जिसके वजह से ये काफ़ी इफ़िशियंट रहते हैं। तो आइए मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि इसके अंदर एक्चुअली में MCB किस तरह की रहती है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसके अंदर MCB आपको इस फॉर्मेट में मिलेगी। यहाँ देखिए, यहाँ पे सामने इसका पावर लिखा हुआ है सी ट्वेंटी फाइव। देन आपको पीछे इसके लिए हुकिंग मिल जाएगी, जिस ये देखिए ये जो है ये इसे MCB बॉक्स में कनेक्ट करने के लिए है ये हुक। जब आप इसे बॉक्स पे फिट कर रहे हो तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं इसे प्लग करने के लिए। गाइज वहीं बात करें इसके वेरिएंट की तो ये डिफरेंट वेरिएंट में आते हैं। ये तो 25 एम्पेयर का है, आपको 16 एम्पेयर का मिलेगा, 25 का मिलेगा, 32 का मिलेगा। आप अपने यूजेस के हिसाब से लगा सकते हैं। आगे मैं बताता हूँ कि आपको कितने यूज़ पे कौन सा यूज़ करना है। सबसे पहले बात करें इसके जो 16 एम्पेयर वाला वेरिएंट आता है वो, तो अगर आपके घर पे ज़्यादा लोड नहीं है, फ़ैन वगैरह है, फ्रिज वगैरह यूज़ करते हैं, तो बेसिकली आपको 16 एम्पेयर का यूज़ करना चाहिए। 16 एम्पेयर का जो ये रहता है MCB, वो हाई वोल्टेज पे जल्दी से ट्रिप भी कर जाता है। ये उसकी एक खासियत रहती है कि वो तार को जल, ज़्यादा गर्म होने तक नहीं बर्दाश्त करता है, वो थोड़ा गर्म होने पे ही ट्रिप कर जाता है, जिसके वजह से आप जो हैं किसी भी हैवी डैमेज से बच जाते हैं। और वहीं बात करें इस 25 एम्पियर वाले की तो अगर आपके पास एक ही घर पे या फिर एक हिस्से पे गीज़र वगैरह भी है, थोड़े बड़े अप्लायंसेस भी आप यूज़ कर रहे हैं तो आप 25 एम्पियर वाले का यूज़ करें। और देन अगर उसी तरीके से जब आपका लोड, इलेक्ट्रिसिटी लोड घर पे बढ़ता जाए, ज़्यादा चीज़ें यूज़ हो रही हैं तो आप 32 तक जा सकते हैं। बेसिकली इनकी प्राइसिंग जो है 32 एम्पियर तक की लगभग सेम रहती है, आपको उसमें ज़्यादा वेरिएशन नहीं मिलेंगे।
गाइज आई होप कि आपको इनके यूजेस का, इनकी कैपेसिटी का जो स्पेसिफिकेशन है वो क्लियर हुआ होगा। बट स्टिल मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि इनका यूज़ करने से पहले आप किसी इलेक्ट्रिशियन की सलाह ज़रूर लें, उन्हें पहले अपने घर के लोड्स के बारे में बता दें, पूरा प्रॉपरली बता दे कि आपको क्या क्या यूज़ करना है, घर पे कितने सारे अप्लायंसेस आपको यूज़ करने हैं, कोई बड़ा प्रोडक्ट यूज़ करना है या छोटा यूज़ करना है, देन ओनली उसके सजेशन के साथ ही M C M C B का चुनाव करें। तो इसी इंफॉर्मेशन के साथ आज का ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होगा। आई होप कि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो। uh, इसी तरह की स्पेसिफिक बेसिक इंफॉर्मेशन के लिए मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching guys, and आपके इस प्यार भरे जो कमेंट्स आते हैं या फिर जो रिव्यूज़ आती हैं उनके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद।